प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में वेदांता स्टॉक को डिस्कस करेंगे, चूंकि वेदांता ने अपना क्वार्टरली नंबर्स डिक्लेयर करा। मैंने कल ही आपको कहा कि वेदांता का जो नंबर है वो आउट परफॉर्मिंग है और चूंकि ऑलरेडी स्टॉक ऊपर से करेक्ट हो चुका है तो एक शॉर्ट टर्म रिकवरी दिख सकता है और एज एक्सपेक्टेड स्टॉक में रिकवरी दिखी। आगे के टेक्निकल एस्पेक्ट्स और न्यूज को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। वेदांता वन लाख सेवेंटी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप, क्वार्टरली नंबर्स देखेंगे तो काफी बेटर रहा, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी। नेट प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे तो लगभग लगभग जो है डबल होते हुआ, हुए दिखा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी देखेंगे तो लगभग 60% के आसपास का ग्रोथ देखने को मिला है। इसके अलावा देखें तो कंपनी इस समय कैपेक्स भी कर रही है साथ में, और होल्डिंग पैटर्न में एफआई और डीआई कलेक्टिवली अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है और थोड़े बहुत होल्डिंग घटे हैं किसके, प्रमोटर के। यहाँ कोटक अभी भी कह रही है कि जो रिस्क रिवार्ड है वो फेवरेबल नहीं है, 68% बढ़ चुका है। ये अपने जो भी इनकी बातों को देखेंगे कि सेलिंग कहाँ है, 320 का टारगेट दिया है, डाउनसाइड पोटेंशियल इस लेवल से 10% का है। लेकिन यहाँ देखो, मैं कहूंगा कि एक टेक्निकल रिवर्सल शॉर्ट टर्म में दिखा है और बिल्कुल 320 जैसा लेवल मुझे इस समय एक्सपेक्ट नहीं हो रहा है। टारगेट प्राइस जो है, जो पहले 320 था उसको बढ़ा करके रिवाइज करके 390 किया है और 390 आने का प्रोबेबिलिटी बहुत कम है और मुझे लगता है कि 390 एक अपॉर्चुनिटी होगा लॉन्ग करने के लिए। यहां हमने क्या कहा, जब भी स्टॉक ऊपर गया यहां से ब्रेक थ्रू हुआ, नीचे आया, रिवर्सल हुआ। अब यहां देखेंगे तो अगेन हो सकता है कि 450, 460 जैसा लेवल दिखे और अगर 460 को ब्रेकआउट करा तो मैं 520 टू 700 के लिए आऊंगा। ये भी जोन जो है कंसोलिडेट पॉजिटिव इसी।